श्री भक्तमाल में श्री जीव गोस्वामी जी बेला भजन सुपक्व कषाय न कबू लागी, वृंदावन दृढ़ बास जुगल चरणनी अनुरागी। पोथी लेखन पान अघट अक्षर चित दिनो, सदग्रंथानी को सार सबे हस्ता मलकीनो। संदेह ग्रंथि छेदन समर्थ, रास उपासक परम धीर, श्री रूप सनातन भक्ति जल जीव गोसाई सर गंभीर। श्री रूप गोस्वामी जी एवं श्री सनातन गोस्वामी जी के भक्ति रूपी जल को धारण करने के लिए श्री जीव गोस्वामी जी गंभीर सरोवर के समान हुए। दृढ़ नियम पूर्वक भजन साधन ही इस सरोवर का सुदृढ़ तट है। इसमें कभी भी माइक विकार रूप कोई काई, काई नहीं लगी। आपने अखंड वृंदावन वास किया। श्री प्रिया प्रियतम जुगल के श्री चरण कमलों में आपका परम अनुराग था। ग्रंथ लिखने में आप प्रत्येक पत्रों पर न्यून अधिक के दोष रहित समान अक्षर लिखते थे। समस्त सदग्रंथों के सार सिद्धांत का आपको सम्यक बोध था। जिज्ञासु जनों की संदेह रूपी गांठों को खोलने में आप परम समर्थ थे। राम रस अर्थात परम उज्ज्वल श्रृंगार रस के आप उपासक थे तथा परम शांत दांत एवं विवेकवान थे। श्री जीव गोस्वामी जी के विषय में कुछ विवरण इस प्रकार हैं। 400 साल पहले की बात है। बंगाल के महामहिम शासक हुसैन शाह के प्रधान अधिकारी दबीर और शाकिर सनातन और रूप की श्रद्धा और भक्ति से प्रसन्न होकर के श्री चैतन्य महाप्रभु ने राम केली ग्राम की यात्रा की। गंगा तट पर तारों भरी रात में चंदन वन की वायु से संपन्न नीरव उपवन में कदम के झुरमुट में जिस समय रूप और सनातन को महाप्रभु चैतन्य हरि नाम ध्वनि से कृतार्थ कर रहे थे, उस समय उनके छोटे भाई अनूप अथवा वल्लभ के पुत्र जीव गोस्वामी ने उनके दर्शन किए और उनके चरणारविंद मकरंद को अमृत वारणी से परमत्त होकर के अपने आप को पूर्ण रूप से समर्पित कर दिया।
उनकी अवस्था अल्प थी, पर भक्ति माधुरी ने उनके जीवन को बदल दिया। वृंदावन से अनूप नीलाचल आए, वहीं उनकी मृत्यु हो गई। पिता की मृत्यु ने जीव गोस्वामी के हृदय को बड़ा आघात पहुंचाया। वे अनंत कंद नंद नंदन की राजधानी वृंदावन में आने के लिए विकल हो उठे। एक रात को उन्होंने स्वप्न में श्री चैतन्य और नित्यानंद महाप्रभु के दर्शन किए। वे नवद्वीप चले आए। नित्यानंद ने उनको काशी तपन मिश्र के आश्रम में शास्त्र अध्ययन के लिए भेजा। जीव गोस्वामी ने मधुसूदन वाचस्पति से वेदांत, न्याय आदि की शिक्षा पाई। वे शास्त्र में पूर्ण रूप से निष्णात थे। होकर के परम विरक्त सनातन और रूप के पास वृंदावन चले आए। जीवन के शेष पैंसठ वर्ष उन्होंने वृंदावन में ही बिताए। श्री भगवान जी के स्वरूप तथा तत्व विचार में उन्होंने अपने पांडित्य का सदुपयोग किया। रूप ने उनको मंत्र दिया और समस्त शास्त्र पढ़ाए। जीव गोस्वामी पूर्ण विरक्त हो उठे। वे भक्ति कालिंदी के परम पवित्र तट पर निवास करने लगे। वे भगवान की उपासना माधुर्य भाव से करते थे। उनके चरित्र लीला को परम तत्व का सार समझते थे। रूप गोस्वामी की महती कृपा से वे धीरे धीरे न्याय, दर्शन और व्याकरण में पूर्ण पारंगत हो गए। उन्होंने जीवन पर्यंत ब्रह्मचर्य व्रत का पालन किया। उन्होंने वृंदावन निवास काल में श्री रूप गोस्वामी कृत भक्ति रस अमृत सिंधु एवं उज्ज्वल नीलमणि की टीकाएँ, क्रम संदर्भ नामक भागवत की टीका, भक्ति सिद्धांत, उपदेश अमृत, षट संदर्भ, गोपाल चंपू, गोविंद विरुदावली, हरिनाम अमृत, व्याकरण आदि भक्ति संप्रदाय के ग्रंथों की रचना की। श्री जीव गोस्वामी के ये सभी ग्रंथ अचिंत्य भेद अभेद मत के अनुसार लिखे गए हैं, जो कि जीव की कठिन हृदय ग्रंथियों को दृढ़तापूर्वक छेदन करने में समर्थ है। एक बार श्री वल्लभ भट्ट नामक एक दिग्विजयी पंडित ने श्री रूप गोस्वामी की किसी कृति में दोष निकाला और घोषणा कर दी कि रूप ने जय पत्र लिख दिया। जीव के लिए ये बात असह्य हो गई। उन्होंने शास्त्रार्थ में वल्लभ को पराजित किया। रूप को जब ये बात विदित हुई, तब उन्होंने जीव को अपने पास से अलग कर दिया। वे सात आठ दिन तक एक निर्जन स्थान में पड़े रहे। सनातन ने रूप से पूछा कि जीव के प्रति वैष्णव का कैसा व्यवहार होना चाहिए।
रूप ने कहा, दयापूर्ण। सनातन ने कहा, तुम जीव गोस्वामी के प्रति इतना कठोर व्यवहार क्यों करते हो? रूप के हृदय पर बड़े भाई के कथन का बड़ा प्रभाव पड़ा। उन्होंने जीव को बुला करके उसे गले लगाया और अपने पास रख लिया। रूप और सनातन के बाद जीव ही वृंदावन के वैष्णव के सिरमौर घोषित किए गए। आपकी सेवा में चारों ओर से अपार धन आता, परंतु आप उस धन को श्री जमुना जी में फेंक देते थे। शिष्य सेवकों ने कई बार अनुरोध किया कि धन को श्री जमुना जी में न फेंक करके उससे साधु सेवा की जाए तो उसका अच्छा सदुपयोग होगा। आपने कहा, मैं किसी भी शिष्य अथवा सेवक में साधु सेवा करने की योग्यता नहीं देखता हूँ। एक शिष्य ने कहा, मैं अच्छी प्रकार से साधु सेवा करूँगा। उसने कहने को तो कह दिया, परंतु एक बार उसने एक साधु के आने पर झुंझला कर क्रोध पूर्वक ज़ोर से कटु वचन बोल दिया। तब श्री जीव गोस्वामी जी ने उसे समझाया तथा संतों की महिमा का बखान किया। फिर आपने समस्त शिष्य सेवकों को शिक्षा दी कि तुम सब लोग सुबह से लेके शाम तक मधुर बोला करो। आपके अपार चरित्र हैं, आपकी भक्ति भावना का पार नहीं है। आपने परम वैराग्य को धारण किया था, उसका और छोर वर्णन कोई नहीं कर सकता है। इस घटना का वर्णन भक्तमाल के टीकाकार श्री प्रिया दास जी ने इस प्रकार किया है कि ये नाना ग्रंथ हृदय ग्रंथि दिड छेदी डारे डारे धन जमुना में आवे चहो औरते। कहीं दास साधु सेवा कीजे कहीं पात्रता ना करो नीके, करी बोलियो कटु कोप जोरते। तब समझायो संत गोरो बढ़ायो, ये सबको सिखाई बोले मीठो निसी भोरते। चरित पार भाव भक्ति को न पारावार, क्यों वैराग सार कहे कौन छोड़ते। जी गोस्वामी ने भक्ति को रस माना है। वह रस उपासक और विरक्त महात्मा थे। भक्ति से ही भगवत स्वरूप का साक्षात्कार होता है। जीव गोस्वामी की मान्यता थी कि भजनानंद स्वरूपानंद से विशिष्ट है। भजनानंद से भगवान जी की भक्ति मिलती है। स्वरूपानंद ब्रह्मत ब्रह्मत्व का परिचायक है। उन्होंने भक्ति को ज्ञान से श्रेष्ठ स्वीकार किया है। भक्ति भगवान जी की ओर ले जाती है, ज्ञान ब्रह्म अनुभूति प्रदान करता है। श्रीमद् भागवत को उन्होंने सर्वश्रेष्ठ भक्ति शास्त्र माना है।
अश्विनी शुक्ल तृतीया को शाके 1540 में पचासी साल की अवस्था में उन्होंने देह त्याग किया। वे महान दार्शनिक पंडित और भक्ति योग के पूर्ण मर्मज्ञ थे। महात्मा योगी विरक्त भक्त सबके सहज समन्वय थे। श्री भक्तमाल में श्री राधा रमन के भक्त सरबस राधा रमन भट्ट गोपाल उजागर, ऋषिकेश भगवान विपुल बीठल रस सागर। थानेश्वरी जगन्नाथ लोकनाथ महामुनि मधु श्री रंग, कृष्णदास पंडित भे अधिकारी हरि अंक। घमंडी जुगल किशोर भृत भूजीव दृढ़ व्रत लियो, वृंदावन की माधुरी इन मिली आस्वादन कियो। श्री धाम श्री वृंदावन की माधुरी का इन महाभक्तों ने मिलकर के अर्थात परस्पर सत्संग द्वारा खूब आस्वादन किया। इनके नाम ये है परम विख्यात श्री गोपाल भट्ट जी, जिनके सर्वस्व ठाकुर श्री राधा रमन जी थे। श्री ऋषिकेश जी, श्री अली भगवान जी, माधुर्य रस सागर, श्री विठल विपुल जी, श्री जगन्नाथ जी, थानेश्वरी, श्री लोकनाथ गोस्वामी जी, महामुनि श्री मधु गोस्वामी जी, श्री रंग जी, ब्रह्मचारी श्री कृष्णदास जी और पंडित श्री कृष्णदास जी, ये दोनों श्री हरिरस के अधिकारी एवं भगवान जी के परम प्रिय थे। श्री जुगल किशोर जी के सेवक श्री उद्धव घमंड देवाचार्य जी, श्री भूघर गोस्वामी जी, श्री जीव गोस्वामी जी, इन महा अनुभवों ने श्री श्री धाम वास का दृढ़ व्रत ले रखा था। श्री राधारमन जी के इन भक्तों का चरित्र संक्षेप में इस प्रकार वर्णित है। पहले है श्री गोपाल भट्ट जी। श्री गोपाल भट्ट जी का जन्म श्री रंगम क्षेत्रस्थ बेलगुंड ग्राम में माघ मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया संवत पंद्रह सौ सत्तावन विक्रमी को हुआ था। आपके पिता का नाम श्री वेंकट भट्ट और माता का नाम श्री सदाम्बा जी था। श्री प्रबोधानंद सरस्वती जी आपके चाचा थे, जो श्री चैतन्य महाप्रभु के प्रिय पार्षद और अपने समय के उद्भट विद्वान थे। आपने न्याय, वेदांत, व्याकरण, साहित्य आदि की शिक्षा इन्हीं से प्राप्त की।
श्री चैतन्य महाप्रभु ने दक्षिण भारत की यात्रा करते समय चतुर्मास्य आपके यहाँ ही बिताया। उस समय आप मात्र एकादश वर्ष के थे। अतः आपको महाप्रभु की गोद में बैठ करके ब्रज लीला के निगूढ़तम रहस्यों का उस अल्प अवस्था में ही श्रवण करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। चातुर्मास्य की समाप्ति के बाद जब महाप्रभु पुनः तीर्थाटन पर जाने लगे तो आपने भी साथ चलने का आग्रह किया। इस पर महाप्रभु जी ने आपको समझाते हुए कहा, अभी तुम्हारा कार्य माता पिता की सेवा करना है। समय पर प्रभु की सेवा भी तुम्हें प्राप्त हो जाएगी। माता पिता की सेवा पूरी करके तुम श्री धाम वृंदावन चले जाना। वहाँ तुम्हें रूप सनातन मिलेंगे। उनसे तुम्हें प्रभु सेवा प्राप्त हो जाएगी। आपने महाप्रभु जी के आदेश का अक्षरता पालन किया। जब माता पिता का परम धाम गमन हो गया तो आपने श्री ब्रज वृंदावन की राह पकड़ी और वहाँ पहुँच करके श्री रूप सनातन के दर्शन किए तथा उनकी सन्निधि में रहते हुए अनेक भक्ति ग्रंथों का अध्ययन, ब्रज के तीर्थों का उद्धार, वैष्णव ग्रंथों का परिणयन और भक्ति का प्रचार किया। रूप सनातन के द्वारा आपके वृंदावन आगमन की सूचना जब महाप्रभु को मिली तो वे बहुत प्रसन्न हुए और एक वैष्णव के हाथ आशीर्वाद रूप में श्री जगन्नाथ भगवान जी की प्रसादी, तुलसी माला, अपना बहिर्वास तथा योग पट आपके पास लिए भेजा। आप एक बार श्री मुक्तिनाथ जी की यात्रा पर गए थे तो गंडकी नदी से एक शालग्राम शिला लाए और उसकी सेवा करते थे। एक बार एक भगवत भक्त सेठ वृंदावन आए और उन्होंने क्षेत्रस्थ सभी ठाकुर जी के लिए वस्त्र आभूषण दिया। इसी क्रम से वे आपके भी पास आए और श्री ठाकुर जी के लिए वस्त्र आभूषण देने लगे। आपने सोचा कि हमारे श्री ठाकुर जी तो श्री शालग्राम भगवान जी ही हैं, उनको हम कैसे वस्त्र आभूषण धारण कराएँ? आपने अपनी व्यवस्था सेठ को बताई तो वह भी बहुत दुखी हुआ और अनमने भाव से जाने लगा। भक्त वांछा कल्प तरु श्री भगवान जी से अपने भक्त की पीड़ा और व्यवस्था नहीं देखी गई। जब आप सेठ को तुलसी दल प्रसाद के रूप में देने के लिए श्री ठाकुर जी के पास आए तो देखा कि प्रभु मोर मुकुट और बंसी धारण किए हुए बैठे हैं। ये आश्चर्य देख करके आप भगवत कृपा से गद गद हो उठे और उन भगवत भक्त सेठ को श्री विग्रह का दर्शन कराते हुए कहा कि प्रभु आपके भाव को स्वीकार करके शालग्राम से श्री कृष्ण रूप में आ गए हैं। अब आप इन्हें वस्त्र आभूषण समर्पित कर दें। सेठ जी भी प्रभु की अहेतु की कृपा से धन्य हो गए और आपका गुणगान करने चले गए। इसी प्रकार आप पर प्रभु की कृपा का एक अन्य उदाहरण है। एक बार आपने एक बड़े महोत्सव का आयोजन किया, जिसके कारण आप पर कुछ कर्ज भी हो गया। धन के अभाव में आप यथा समय कर्ज चुका नहीं सके। तब दुकानदार ने निश्चय किया कि मैं कल प्रातःकाल ही इनके घर पर पहुंच करके चाहे जैसे हो अपना कर्ज वसूल करूँगा। भगवान ने सोचा कि प्रातःकाल तो आप मेरी सेवा पूजा में मग्न रहते हैं, अगर ये दुकानदार प्रातःकाल पहुँच जाएगा तो मेरे भक्त के आनंद में विघ्न आ जाएगा। ये सोच करके उन्होंने आपका रूप धारण किया और प्रातःकाल बहुत जल्दी ही जाकर के दुकानदार को सारे कर्ज का भुगतान कर रहे। संयोग से उसी दिन किसी भक्त ने आपको प्रचुर धन राशि भेंट की। अतः आपने सोचा कि जाकर के पहले दुकानदार का कर्ज उतारा हूँ। ये सोच करके जब आप दुकानदार के पास जाकर के उसे कर्ज के रुपए देने लगे तो वह आश्चर्यचकित होकर कहने लगा, पंडित जी ये आप क्या कर रहे हैं? आप तो बहुत सवेरे ही आकर के हिसाब चुकता कर गए हैं, फिर दोबारा क्यों देने आए हैं? पहले तो उसकी बात सुनकर के आपको आश्चर्य हुआ, फिर समझ गए कि ये मेरे आराध्य श्री राधा रमन जी की ही कृपा है। वे ही मेरा वेश धारण करके इसे पैसे दे गए हैं। मन ही मन प्रभु की कृपा का विचार करते हुए आप गद गद हृदय से वापस लौट आए। श्री गोपाल भट्ट जी को संप्रदाय में गुण मंजरी सखी का अवतार माना जाता है, जिनके जिम्मे श्री प्रिया प्रीतम को जल पिलाने तथा चवट ढुलाने की सेवा है। श्री गोपाल भट्ट जी अपने परम आराध्य श्री राधा रमन जी को अत्यंत अनुराग में पक करके अनेक प्रकार के राग भोग सेवा में प्रस्तुत किया करते थे। भक्ति के प्रभाव से आप जगत विख्यात हुए। आपके अनुपम प्रेम में आने अनेकों चरित्र हैं।
आपने आजीवन श्री वृंदावन की अगाध माधुरी का रसवादन किया तथा जिसने आपकी सीथ प्रसादी पाई, वह भी दिव्य जीवन पा करके रस स्वरूप हो गया। आप जीव मात्र के गुण को ही ग्रहण करते थे, आप गुणों को ध्यान में नहीं लाते थे। आप बड़े ही करुणाधाम, धर्म के सेतु पुल तथा भक्त राज थे। श्री प्रियादास जी ने श्री गोपाल भट्ट जी के वृंदावन और कृष्ण प्रेम का इस प्रकार निरूपण किया है। श्री गोपाल भट्ट जी के हिये वे रसाल बसे, लसैयो प्रगट राधा रवन स्वरूप हैं। नाना भोग राग करे अति अनुराग पगे, जगे जग मही हित कौतुक अनूप हैं। वृंदावन माधुरी अगाध की सवाद लियो, जियो जिन पायो सीथ भे रस रूप हैं। गुण ही को लेत जीव अवगुण को त्यागी देत, करना निकेत धर्म सेत भक्त भूप हैं। श्री गोपाल भट्ट जी ने अनेक नवीन ग्रंथों का प्रणयन किया, अनेक ग्रंथों पर टीकाएं लिखी। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी शक संवत 1507 में आप नित्य लीला लीन हो गए। श्री भक्तमाल में श्री राधा रमन जी के भक्तों में श्री अली भगवान। भक्तमाल के आधार पर श्री अली भगवान का काल संवत 1650 के आसपास प्रतीत होता है। आप प्रारंभ में भगवान श्री राघवेंद्र सरकार के अनन्य भक्त थे, परंतु बाद में युगल किशोर ने आपके मन को ऐसा मोहा कि आप सदा सदा के लिए श्री धाम वृंदावन में बस गए और आजीवन श्री प्रिया प्रीतम की सेवा में संलग्न रहे। आपके आराध्य परिवर्तन की कथा भी बहुत अद्भुत है। एक बार की बात है, आप श्री रामलीला देख रहे थे। उसमें जब श्री राम वनवास और राम वन गमन के करुण प्रसंग आए तो आपका धैर्य छूट गया और आप हा राम हा रघुनाथ कहते हुए विलाप करने लगे। अनेक लोगों ने समझाने का प्रयास किया, परंतु किसी प्रकार भी आपको शांति नहीं मिलती थी। इसी अवस्था में आपके कई दिन बीत गए, शीर जर्जर हो गया। भगवत कृपा से इनकी एक संत से भेंट हो गई।
उन्होंने इनकी स्थिति देखकर ही इनकी मन स्थिति समझ ली। आपने भी उचित पात्र समझ करके उनसे अपनी सारी मनोव्यथा कह सुनाई। संत ने पूछा, आप कभी श्री वृंदावन गए हैं? आपके नहीं कहने पर वे आपको लेकर के श्री वृंदावन धाम आए और भगवान श्री कृष्ण के श्री रास लीला अनुकरण का दर्शन कराया। भगवान श्री कृष्ण ने भी अधिकारी जान करके आपको लीला स्वरूप में ही अपनी दिव्य झांकी का दर्शन कराया। भगवान जी का साक्षात्कार होते ही आपका विरह दूर हो गया और मन में एक नई उमंग आ गई। आपने निश्चय कर लिया कि अब मैं इन्हीं रास बिहारी भगवान जी की सेवा करता हुआ यहीं वृंदावन में ही रहूँगा। परंतु दूसरे ही क्षण आपको ध्यान आया कि श्री गुरुदेव जी ने तो मुझे श्री सीताराम जी की सेवा सौंपी है। ऐसे में उनकी सेवा छोड़ करके श्री रास बिहारी जी की सेवा करने से कहीं भगवत अपराध न बन जाए। अंत में आपने निश्चय किया कि अब मैं श्री सीताराम जी की हित श्री रास बिहारी विहारनी के रूप में सेवा करूँगा। इस प्रकार श्री रास बिहारी जी की सेवा में रहते हुए भी आपकी श्री सीताराम जी के प्रति अनन्यता बनी रही। श्री प्रियादास जी ने इष्ट परिवर्तन की घटना का अपने एक कविता में इस प्रकार वर्णन किया है। अली भगवान राम सेवा सावधान मन, वृंदावन आए कछु और रीति भई है। देखे रास मंडल में बिहरत रस रास बाड़ी, छवि प्यास दृग सुधि बुद्धि गई है। नाम धरी रास ओ बिहारी सेवा प्यारी लागी। खगी ही मांझ गुरु सुनी बात नहीं है, विपिन पधारे आप जाए पग धारे शीस, ईस मेरे तुम सुख पायो कही दई है। श्री भक्तमाल में श्री राधा रमन के भक्तों में श्री विठल विपुल देव श्री विठल विपुल देव जी का जन्म मार्ग शुक्ल पक्ष की पंचमी संवत 1532 विक्रमी को हुआ था। आपके पिता का नाम श्री गुरुजन ही था और माता का नाम कौशल्या देवी था।
महात्मा विठल विपुल देव बड़े भगवत भक्त और रसिक थे। उनके नेत्र, कान और अधर आदि भगवान जी की रूप रस माधुरी से सदा संप्लावित रहते थे। वे रसिक राज स्वामी हरिदास के शिष्य थे, समकालीन थे। उनकी अनन्य गुरु निष्ठा थी। स्वामी जी के वे विशेष कृपा पात्र थे। विठल वपुल देव हरिदास जी के मेरे भाई थे। उनसे अवस्था में कई वर्ष बड़े थे। वे कभी कभी हरिदास जी के साथ उनकी बाल्य अवस्था के समय भगवत लीला अनुकरण में सम्मिलित हो जाया करते थे। उनके संस्कार पहले से ही पवित्र शुद्ध थे। तीस वर्ष की अवस्था में विठल वपु देव वृंदावन गए। उन्हें कुंज कुंज में भगवान श्री कृष्ण की लीला माधुरी की सरस अनुभूति होने लगी। साथ ही साथ स्वामी हरिनंद, हरिदास के संपर्क और सत्संग का भी उन पर विशेष प्रभाव पड़ा। अपने गुरु आशुधीर जी महाराज की आज्ञा से हरिदास जी ने उन्हें दीक्षित कर लिया। वे उनकी कृपा से वृंदावन के मुख्य रसिकों में गिने जाने लगे। वे परम उत्कृष्ट त्यागी और सुदृढ़ रस उपासक थे। दीक्षित होने के बाद उन्होंने वृंदावन को ही अपना स्थायी निवास स्थान चुना। संवत 1631 में स्वामी हरिदास के नित्य धाम पधारने पर संतों और महंतों ने उन्हें उनकी गद्दी सौंपी। बड़े आग्रह और अनुनय विनय के बाद उन्होंने उत्तराधिकारी होना स्वीकार किया। गुरु विराग के दुख में कातर होकर के उन्होंने आँखों में पट्टी बाँध ली थी। जिन नेत्रों ने रसिक राजेश्वर हरिदास के दिव्य अंगों का माधुर्य पान किया था, उनसे संसार का दर्शन करना उनके लिए सर्वथा असह्य था। वे बड़े भावुक और सहृदय थे। एक बार वृंदावन की संत मंडली ने रासलीला का आयोजन किया। सर्वसम्मति से महात्मा विठल वपुल देव को बुलाने का निश्चय किया गया। रसिक परवर व्यास जी के विशेष आग्रह पर वह रास दर्शन के लिए उपस्थित हुए। उनके नेत्रों से अश्रुओं की धारा बह रही थी। शीर वश में नहीं था। रास आरंभ हुआ। प्रिया प्रीतम की अद्भुत पद नपुर ध्वनि पर उनका मन नाच उठा।
दिव्य दर्शन के लिए उनके हृदय में तीव्र लालसा जाग उठी। विलंब असह्य हो गया। भगवान जिसे भक्त की विरह पीड़ा नहीं सही गई, उनकी आनंदानी शक्ति रसमयी रास स्थित श्री राशेश्वरी ने कहा, मेरे दर्शन करो, मैं राधा हूँ। नित्य केली के साहचर्य रस के स्मरण मात्र ने भाव आवेश में उन्हें दर्शन के लिए विवश किया। उन्हें पट्टी हटा दी। नेत्रों ने रास रसिक शेखर नंद नंदन और राधा रानी का रूप देखा। वे खुले तो खुले ही रह गए, पट्टी अपने स्थान पर पड़ी रह गई। विठल विपुल देव ने रासस्थ भगवान और उनकी भगवता स्वरूपा साक्षात राधा रानी के दर्शन किए। उनके अधरों पर स्फुरन था, हे राजेश्वरी, तुम करुणा करके मुझे अपनी नित्य लीला में स्थान दो। अब मेरे प्राण संसार में नहीं रहना चाहते हैं। बस वे नित्य लीला में सदा के लिए सम्मिलित हो गए। उनकी रस उपासना ने पूर्ण सिद्धि अपनाई। वे भगवान जी के रास रस के सच्चे अधिकारी थे। रसिक संत और विरक्त महात्मा थे। भगवान ने उन्हें अपना लिया। कितना बड़ा सौभाग्य था उनका। श्री प्रियादास जी ने विठल विपुल देव जी के नित्य लीला प्रवेश की घटना का वर्णन इस प्रकार किया है। स्वामी हरिदास जी के दास दास बिठल हैं, गुरु से वियोग दाह उपजयो पा रहे। रास के समाज में विराज सब भक्त राज, बोली के पठाए आए आज्ञा बड़ो भार है। युगल स्वरूप अवलोकी नाना नृत्य भेद गान, तान कान सुनी रभी रही है ना संभार है। मिली गे वाही ठौर पायो भावतन, और कहे रस सागर जो ताको यो विचार है। श्री भक्तमाल में श्री राधा रमन के भक्तों में श्री जगन्नाथ थानेश्वरी जी। श्री जगन्नाथ थानेश्वरी जी महाराज श्री गौरांग महाप्रभु के शिष्य थे। आप बड़े ही संतसेवी महात्मा थे।
तथा संतों को भगवान जी का ही प्रतिरूप मानते थे। एक बार आपके मन में श्री जगन्नाथपुरी जाकर के महाप्रभु श्री जगन्नाथ जी के दर्शन की अभिलाषा आई। हाँ तो फिर मन में आया कि मेरे घर पर ना रहने से संतों का ठीक से सत्कार नहीं हो पाएगा, अतः संत सेवा छोड़ करके भगवान जी का दर्शन करने जाना उचित नहीं। भगवान जी का दर्शन करने से मेरा व्यक्तिगत कल्याण तो होगा, परंतु यहाँ संतों को कष्ट होगा। ऐसा सोच करके आपने पुरी जाने का कार्यक्रम स्थगित कर दिया। तब आपके एक शिष्य ने सलाह दी, महाराज आप तीन दिन के लिए श्री जगन्नाथपुरी की यात्रा पर चलिए, उतने दिन तक अन्य लोग यहाँ काम संभाल लेंगे। शिष्य की बात आपको ठीक लगी और आपने पुनः चलने का मन बना लिया। भगवान जगन्नाथ जी ने आपका अपने प्रति प्रगाढ़ प्रेम और संतों के प्रति अनन्य निष्ठा एवं सेवा भावना देखी तो गदगद हो गई तथा लगातार तीन दिनों तक उन्होंने घर पर ही आपको दर्शन दिया। संत सेवा के इस तरह के प्रताप और भगवत कृपा को देख करके आपने पुनः यात्रा स्थगित कर दी और संत सेवा में ही लगे रहे। श्री प्रियादास जी श्री थानेश्वरी जी पर श्री जगन्नाथ स्वामी की कृपा का वर्णन इस प्रकार करते हैं। महाप्रभु पार्षद थानेश्वरी जगन्नाथ नाथ को प्रकाश घर दिया तीन ने देख्यो है। भाई शिष्य जान आप नाम कृष्ण दास धरेयो, कृष्ण जो कहत सबे आदर विसेख्यो है। सेवा मन मोहन जो कोप में जनाई दई, बाहर निकासी करी लाड और लेख्यो है। सुत रघुनाथ जी को सपन में श्लोक दान, दया के निधान पुत्र दियो प्रेम पेख्यो है। श्री भगवान ने गीता जी में कहा है कि जो मुझे जिस भाव से भजता है मैं भी उसका उसी भाव से भजन करता हूँ। महाभारत में एक उदाहरण आता है कि भीष्म पिता में शरशैया पर पड़े हुए भगवान श्री कृष्ण का ध्यान करते थे और इधर भगवान श्री कृष्ण भी ध्यान अवस्था में अपने भक्त भीष्म का ध्यान करते थे।
भगवान जी का वैसा ही भाव श्री जगन्नाथ थानेश्वरी जी के प्रति भी था। एक बार श्री थानेश्वरी जी महाराज ने अपने आराध्य श्री ठाकुर मनमोहन जी का वसंत श्रृंगार किया। उस समय प्रभु की अद्भुत सौंदर्य में छवि का अवलोकन कर आप भाव विभोर हो गए और आपको ध्यान समाधि लग गई। उस अवस्था में भी आप प्रभु की उसी मनमोहनी छवि का दर्शन कर रहे थे। आपकी इस तन्मयता को देख करके भगवान जी भी मुग्ध हो गए और आपकी भाव दशा का दर्शन करने में तन्मय हो गए। उस समय भगवान कीट भृंग न्याय से थानेश्वरी जी का दर्शन करते हुए थानेश्वरी जी के ही स्वरूप हो गए। यहाँ तक कि उसी समय थानेश्वरी जी का एक शिष्य उनका दर्शन करने आया तो उसे ये देख करके आश्चर्य हुआ कि श्री गुरुदेव ही आज भगत विग्रह के स्थान पर विराजमान है। वस्तुतः भगवान जी के तन्मयता के कारण उनके विग्रह का स्वरूप थानेश्वरी जी का ही स्वरूप हो गया था। धन्य है ऐसे भक्त और धन्य है भगवान जी की भक्त वत्सल। श्री भक्तमाल में श्री राधा रमन जी के भक्त श्री लोकनाथ जी। बंगाल के जैसोर ज़िले में तालखड़ी नाम का एक छोटा सा मामूली गाँव है, लगभग 500 वर्ष पूर्व। इस गाँव में एक बहुत ही संभ्रांत कुल के पद्मनाभ चक्रवर्ती नामक ब्राह्मण रहते थे। इनकी पत्नी का नाम था सीता देवी। इस धर्मप्राण ब्राह्मण दंपति का एकमात्र पुत्र था लोकनाथ। घर में वैष्णव उपासना परंपरा से चली आ रही थी। स्वयं पद्मनाभ चक्रवर्ती श्री अद्वैत प्रभु के शिष्य थे और सदा उन्हीं की सेवा शुश्रूषा में लगे रहते थे। इस प्रकार कारणों से लोकनाथ की बहुत ही दिव्य संस्कार प्राप्त हुए। प्रेम अवतार महाप्रभु श्री चैतन्य देव का नाम और यश बंगाल के कोने कोने में शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की तरह बढ़ रहा था। लोकनाथ के कानों तक भी ये बात पहुँची और वे उनके दर्शनों के लिए तड़फड़ाने लगे। उनका मन किसी भी वस्तु में नहीं लगता। माता पिता को भय था कि महाप्रभु के संग में यह जाने पर यह लड़का बेहाथ हो जाएगा। अतः उन्होंने बहुत प्रयत्न किया कि वह घर में ही रहे, किंतु लोकनाथ नहीं रुके। एवं एक दिन रात्रि में चुपचाप चल पड़े। रात भर लोकनाथ चलते रहे। दूसरे दिन संध्या समय वे नवद्वीप पहुँचे। नवद्वीप पहुँचने पर देखा कि महाप्रभु एक उच्च आसन पर विराजमान है।
और श्री वास आदि भक्तों की टोली उन्हें चारों ओर से घेरे हुए लोकनाथ की वाणी मूक थी। दृष्टि गड़ी सी गड़ गई ही गड़ ही गई। एक टक महाप्रभु की ओर देखते ही रह गए। आँगन में प्रतिमा की तरह खड़े इस सुकुमार बालक पर महाप्रभु की दृष्टि गई। वे दौड़े, दोनों बाहें फैलाए और लोकनाथ को अपने, उन्होंने अपनी भुजाओं में बाँध लिया। भाव आवेश से वे प्रभु के वक्षस्थल पर मूर्छित हो गए। लोकनाथ को कुछ पता नहीं। चेतना आने पर लोकनाथ अब पहले के लोकनाथ नहीं रहे। उनके रोम रोम से कृष्ण कृष्ण की मधुर ध्वनि आ रही थी। उनका अंग अंग हरि हरि पुकार रहा था। प्राण प्राण से प्रभु की प्रीति छलक रही थी। लगातार पाँच दिनों तक वे इस अपूर्व पागलपन में रहे। छठे दिन महाप्रभु ने लोकनाथ को वृंदावन जाने का आदेश दिया। वे कहने लगे, भाई, वृक्षों के नीचे जहाँ स्थान पाओ, वहीं पड़ जाओ और वहीं पर रहो। आसपास से मधुकरी मांग लाओ और ओढ़ने के लिए चीथड़ों की गुथड़ी बना लो। श्री जमुना जी का जल भर पेट पियो, सम्मान को कराल विश्व समझो। एवं नीचों के द्वारा अपमान को अमृत। श्री राधा माधव का भजन करो, किंतु मित्र वृंदावन को मत छोड़ना। महाप्रभु की आज्ञा को लोकनाथ टाल नहीं सके और रोते रोते उनसे विदा हुए। इनके साथ गदाधर पंडित के शिष्य वो घर भी तैयार हो गए। श्री लोकनाथ जी श्री महाप्रभु कृष्ण चैतन्य जी के एक पार्षद थे। इनकी श्री राधा कृष्ण के प्रति अहिर्निश एक रस प्रीति थी। रस रूप श्रीमद् भागवत महापुराण का गान, कीर्तन, प्रायण इनको प्राण के समान प्रिय था। ये इसमें अत्यंत सुख मानते थे और कहा करते थे, जो कोई भी श्रीमद् भागवत का गान करते हैं वे मेरे मित्र हैं। इस रस भावन में प्रवीण श्री लोकनाथ जी एक बार मार्ग में जाते हुए एक महान भाव को श्रीमद् भागवत का पाठ करते हुए देख करके उनके चरणों पर पड़ गए।
श्री प्रियादास जी ने श्री लोकनाथ जी के इस भागवत प्रेम का इस प्रकार वर्णन किया है। महाप्रभु कृष्ण चैतन्य जू के पार्षद, लोकनाथ नाम अभिराम सब रीति है। राधा कृष्ण लीला सो रंगीन में नवीन मन जैसे, जल मीन तैसे निशिदन प्रीति है। भागवत गान रस खान सो तो प्राण, तुल्य अति सुख मान कहे गावे जोई मिति है। रसिक प्रवीण मग चलत चरण लागी, कृपा के जनाए दई जैसी ने नीति है। वृंदावन की दशा उन दिनों विचित्र थी। घने जंगलों एवं भूमिशाही अस्त व्यस्त खंडरों के सिवा वहाँ कुछ भी नहीं था। वृंदावन के निवासी भी उस पावन भूमि के महत्व को भुला बैठे थे। उन्हें वहाँ न तो चीर घाट मिला, न वंशीवट, न निधिवन, भांडीरवन, न श्याम और राधा कुंड ही। क्या करें, कहाँ जाएँ, पता लगाएँ तो कैसे। अंतोतगत्वा निराश होकर सरतो भाव से वे श्री राधा रानी की शरण होकर के गोविंद गोविंद हरे मुरारे, राधा कृष्ण गोपी कृष्ण श्री कृष्ण प्यारे का कीर्तन करने लगे। सहसा एक दिन उन्हें चीर घाट का पता लग गया। वे वहां अत्यंत प्रेम आवेश का जीवन बिताने लगे। लोगों में इनकी प्रसिद्धि भी हुई। लोगों ने इनके लिए कुटिया भी बनानी चाहिए, परंतु इनके लिए तो निश्चय किया हुआ था कि रहना किसी पेड़ पेड़ के नीचे, यद इच्छा से जो कुछ मिल जाना उसी से पेट भर जमुना का जल पीकर मस्त रहना। कुछ दिनों पश्चात लोकनाथ ने महाप्रभु के संन्यास की बात सुनी। साथ में ये भी सुना कि वे दक्षिण भारत में तीर्थ यात्रा के लिए गए हैं। ये अत्यंत उत्कंठा वंश इनसे मिलने दक्षिण भारत पहुंचे तो वहां पता चला कि वृंदावन के लिए चल पड़े हैं। ये वृंदावन पहुंचे तो पुनः पता चला कि वे वृंदावन से पुरी के लिए चले पड़े। लोकनाथ का हृदय बैठ गया, परंतु सपन में श्री महाप्रभु ने इन्हें समझाया कि तुम निराश मत हो, मैं अब राह का भिखारी हूं।
तुम मुझे इस वेश में देख करके बहुत दुख पाते, इसलिए मैं तुमसे नहीं मिला। अब लोकनाथ और भूगर्भ ने चीर घाट पर अपना डेरा जमा लिया और अंत काल तक वे वहीं बने रहे। रात दिन कृष्ण कृष्ण रट लगाए रहते और रात को बस एक दो घंटे सो लेते, ना कभी किसी से मिलते ना बात करते। लोकनाथ ने अपने शेष जीवन के दिन वृंदावन में भगवान जी के भजन का आश्रय लेकर के एक आदर्श प्रेमी एवं आदर्श विरही के रूप में व्यतीत किए। श्री चैतन्य चरितामृत के रचयिता श्री कृष्ण दास कविराज अपने ग्रंथ के प्रणयन के पूर्व लोकनाथ गोस्वामी के चरणों में आशीर्वाद लेने आए। लोकनाथ ने उनके लिए सहर्ष हाँ भरी, परंतु अपने एक शर्त रखी, वह ये कि इस ग्रंथ में उनकी कहीं भी कहीं भी ना तो चर्चा आई और ना उनसे महाप्रभु के संबंध की ही बात लिखी जाए। इतनी मूक और निरी उपासना भी लोकनाथ गोस्वामी की।